दोस्तों, जैसा कि सर्दियाँ आने वाली हैं और सर्दियों के दिनों में पानी गर्म करने की आवश्यकता सभी घरों में रहती ही है और लगभग सभी घरों में induction, immersion rod, gas geyser या इलेक्ट्रिक geyser इस प्रकार के अप्लायंस पानी गर्म करने के लिए रहते ही हैं। तो आज की वीडियो में जानेंगे कि इनमें से किस अप्लायंस से पानी गर्म करना हमारे लिए फायदे का सौदा रहता है, यानी एनर्जी किस अप्लायंस से कम से कम कंज्यूम होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel microwave Nagal. और चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। हम आपके लिए इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आते रहते हैं। अलग अलग लोगों का अलग अलग तर्क है कि गैस geyser का यूज करने से एनर्जी का कंजप्शन कम होता है, यानी गैस geyser से पानी गर्म करना सस्ता पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने प्रैक्टिकल के माध्यम से आपको एक वीडियो में दिखा भी रखा है कि यदि हम immersion Rod से पानी गर्म करते हैं तो हमें सस्ता रहता है। हाँ, जिन स्थानों पर इलेक्ट्रिक यूनिट रेट दस रुपए से अधिक है वहां पर बिजली से पानी गर्म करना कॉस्टली पड़ता है अपेक्षाकृत गैस geyser से। लेकिन क्योंकि इस वीडियो में हम एनर्जी कंजप्शन की बात करेंगे तो एनर्जी कंजप्शन को लेकर immersion Rod से पानी गर्म करना सबसे सस्ता रहता है। अब आप सोच रहे हैं कि जब geyser के अंदर भी यही immersion Rod होती है तो फिर geyser से पानी गर्म करना कॉस्टली क्यों पड़ता है? इलेक्ट्रिक geyser और इस immersion Rod से पानी गर्म करना सेम रेट में रहना चाहिए, बिल्कुल रहना चाहिए, क्योंकि immersion Rod यदि इलेक्ट्रिक geyser में दो किलोवाट की है तो यह immersion Rod भी दो किलोवाट की ही है, तो एनर्जी कंजप्शन बराबर रहना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। उसका कारण यह है कि जब आप immersion Rod से नहाने के लिए पानी गर्म करते हैं तो आप एक बाल्टी पानी लेते हैं, उसमें इसको डाल देते हैं। जब आपका पानी गर्म हो जाता है तो इसको एक तरफ निकालकर आप रख देते हैं। यानी इस immersion Rod को आपने तभी तक ग्रिड से कनेक्ट रखा है जब तक आपका पानी गर्म हुआ। इलेक्ट्रिक geyser में क्या होता है कि जब आपको सुबह गर्म पानी चाहिए तो उससे 10-15 मिनट पहले आप geyser को ऑन करते हैं, और या कुछ यूजर तो 24 घंटे ऑन ही रखते हैं, तो वहां पर तो एनर्जी का अधिक कंजप्शन रहता है। लेकिन जो लोग अपने इलेक्ट्रिक geyser को 24 घंटे ऑन नहीं रखते हैं, केवल यूज करने के समय ही स्विच को ऑन करते हैं, तो वहां पर भी क्या होता है कि आपका geyser यदि 25 लीटर का है तो उसके अंदर 25 लीटर पानी हर समय भरा रहता है। तो पहले आपका geyser उस 25 लीटर पानी को गर्म करेगा, फिर आप अपने बाथरूम में या कहीं भी किसी टैप से गर्म पानी लेते हैं और जितना गर्म पानी आप geyser से निकालते जाते हैं उतना ही ठंडा पानी उसमें भरता रहता है। तो यानी स्टार्टिंग में जो 25 लीटर पानी आपने गर्म किया है उसको आपने निकाल लिया है और फिर से उसमें 25 लीटर ठंडा पानी भर गया है और वह geyser उस 25 लीटर पानी को भी गर्म करेगा। यानी यदि आपको 25 लीटर गर्म पानी चाहिए तो आपके इलेक्ट्रिक geyser को 50 लीटर पानी गर्म करना पड़ रहा है। और उसके बाद फिर आप अपने geyser का स्विच ऑफ कर देते हैं और जो उसके अंदर गर्म पानी था वह फिर सर्दियों के मौसम में धीरे-धीरे ठंडा होने लगता है। तो इस प्रकार इलेक्ट्रिक geyser को यूज करते समय गर्म पानी की वेस्टेज अधिक रहती है, जबकि immersion Rod का यदि आप यूज करते हैं तो वेस्टेज बहुत कम रहती है, ना के बराबर वेस्टेज रहती है। और क्योंकि immersion Rod या इलेक्ट्रिक geyser पानी के अंदर यह पूरी डूबी रहती है, यानी जितना भी हीट प्रोड्यूस होती है वह टोटल पानी को गर्म करती है। यानी immersion Rod से और इलेक्ट्रिक geyser से हमारी एनर्जी वेस्ट नहीं होती। इसके अलावा यदि आप किसी एलिमेंट वाले ओपन हीटर से पानी गर्म करते हैं किसी बर्तन में रखकर, तो वहां पर आप देखते हैं कि हीटर की जो हीट होती है वह चारों तरफ बाहर निकलती रहती है, यानी 65% हीट वहां पर बाहर निकल जाती है, वेस्ट हो जाती है और हमें 35 से 40% एनर्जी ही पानी गर्म करने के लिए मिलती है। अब आप सोच रहे होंगे कि यदि इंडक्शन से हम पानी गर्म करते हैं तब भी हीट वेस्ट नहीं होती, एनर्जी वेस्ट नहीं होती, तो फिर इससे एनर्जी अधिक क्यों लगती है अपेक्षाकृत immersion Rod के? दोस्तों, हालांकि आपका जो इंडक्शन होता है यह भी हीट का वेस्ट नहीं करता है, एनर्जी का वेस्ट नहीं करता है। तो यदि हम इंडक्शन से पानी गर्म करते हैं तो इसके ऊपर हमें कोई स्टील का या लोहे का बर्तन रखना होता है, क्योंकि इंडक्शन डायरेक्ट बर्तन को गर्म करता है, यह स्वयं गर्म नहीं होता है। इसके ऊपर जो बर्तन रखा जाता है यह केवल उस बर्तन को गर्म करता है और फिर उस बर्तन के अंदर जो पानी है वह गर्म होता है। यानी अंतर आपको समझ आ गया होगा कि इंडक्शन बर्तन को गर्म करता है, फिर बर्तन पानी को गर्म करता है, जबकि immersion Rod डायरेक्ट पानी को गर्म करती है। तो इस पर रखा हुआ जो बर्तन है जो गर्म होगा, और सर्दियों के मौसम में क्योंकि बाहर का टेम्परेचर बहुत कम रहता है, लगभग 3 4 5 डिग्री सेल्सियस रहता है, और जो आपका पानी है उसका टेम्परेचर लगभग 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो जाना है या उससे ज़्यादा हो जाना है। तो जब इसके ऊपर रखे मेटल के बर्तन का टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस रहेगा और बाहर का टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस रहेगा, तो बर्तन बहुत तेज़ी से हीट बाहर निकालेगा, यानी हीट लॉस होगा और उसके कारण एनर्जी का भी लॉस होगा, यानी एनर्जी भी वेस्ट होगी। जबकि immersion Rod के साथ क्या है, यदि आप प्लास्टिक की बाल्टी में पानी गर्म करते हैं तो पानी आपका अधिक देर तक गर्म रहता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि immersion Rod से पानी गर्म करने में एनर्जी का लॉस बहुत कम होता है, 90% से ऊपर एनर्जी का हम यूज करते हैं। लेकिन दोस्तों, यदि आपको दिन भर गर्म पानी चाहिए, नहाने के लिए भी, बाकी कार्य करने के लिए भी हर समय गर्म पानी चाहिए, तब तो आपको इलेक्ट्रिक geyser ही यूज करना चाहिए। यदि बात करें इलेक्ट्रिक geyser की और गैस geyser, तो आपको गैस geyser से पानी गर्म करना सस्ता लगेगा, इलेक्ट्रिक geyser से पानी गर्म करना आपको कॉस्टली लगेगा। कारण वही है कि जब हम इलेक्ट्रिक geyser से पानी गर्म करते हैं तो हम चौबीसों घंटे या पूरा दिन अपने इलेक्ट्रिक geyser को ऑन रखते हैं और जगह-जगह वॉश बेसिन पर किचन में गर्म पानी का यूज करते रहते हैं। और यदि हमारे गर्म पानी की पाइपलाइन बहुत लंबी-लंबी होती है तो ऐसे में हीट लॉस बहुत अधिक हो जाता है और जब हीट लॉस बढ़ेगा तो हमारी एनर्जी का कंजप्शन भी बढ़ जाएगा, यानी इलेक्ट्रिसिटी का अधिक यूज होगा और हमारा बिल भी अधिक आएगा। जबकि ऐसा गैस geyser के साथ नहीं होता है। गैस geyser यदि आपने लगा रखा है, जब भी आपको पानी गर्म चाहिए होता है तो आप किसी भी टैब के नीचे बाल्टी रखते हैं और टैब को ऑन करते हैं। जब भी आप टैब को ऑन करेंगे आपका गैस geyser उसी समय ऑन होता है, बाकी समय ऑफ रहता है। और जैसे ही आपने अपने यूज का मान लीजिए एक बाल्टी पानी लिया, टैब को बंद किया, तो आपका गैस geyser भी उसी समय बंद हो जाता है। यानी आपकी गैस का यूज कितने समय के लिए हुआ, जितने समय के लिए आपने पानी को गर्म किया। जबकि इलेक्ट्रिक geyser चौबीसों घंटे ऑन रहता है, हालांकि वह भी ऑन ऑफ ऑन ऑफ होता रहता है, लेकिन 25 लीटर पानी को वह गर्म करता है, मेंटेन रखता है और एनर्जी को कंज्यूम करता रहता है। तो इसीलिए गैस geyser से आपको पानी गर्म करना सस्ता लगता है। लेकिन हाँ, फिर वही कहूंगा कि जहां इलेक्ट्रिक यूनिट रेट दस रुपए से अधिक है वहां पर गैस geyser का यूज करना अच्छा रहता है, सस्ता रहता है। लेकिन दोस्तों क्लियर कर देता हूं कि जो बाथरूम छोटे हैं या वेंटिलेशन नहीं है, बिल्कुल बंद है, उनके अंदर गैस geyser का यूज नहीं करना चाहिए। यदि आप गैस geyser का यूज करते हैं तो कहीं ओपन एरिया में गैस geyser को लगाएं। अनभिज्ञता में हम गैस geyser ले आते हैं, दुकानदार भी हमें नहीं बताता है कि कहाँ लगाना है कहाँ नहीं लगाना है, और हम अपने बाथरूम के अंदर ही गैस geyser को फिट कर लेते हैं। और दोस्तों जब हम बाथरूम में नहाने जाते हैं, उसको पूरा बंद कर लेते हैं, गैस geyser को वहाँ चलाते हैं, तो यह बाथरूम के अंदर की ऑक्सीजन को बर्न कर देता है, समाप्त कर देता है, यूज़र मूर्छित हो जाता है। इस प्रकार के बहुत सारे हादसे होते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना और चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।